हाय नमस्कार, मैं हूं अनिल मिश्रा और बहुत दिनों के बाद आज मैं दूसरी वीडियो, अपनी अलग वीडियो बना रहा हूं। आ, ये वीडियो है MSME Module के बारे में, Tally Prime में MSME का फीचर कैसे इनेबल करते हैं और कैसे यूज़ करते हैं। बेसिकली एक कस्टमाइज सोल्यूशन है, टैली का इनबिल्ट फीचर नहीं है। तो मैं आपको दिखाता हूँ ये कैसे काम करता है। आइए देखते हैं ये इनेबल कैसे होता है। सबसे पहले हम एड ऑन फीचर में जाएंगे। यहाँ पर हम टीडीएल हमने लगा हुआ है, हमारा टीडीएल लगा हुआ है, यहाँ पर टीडीएल लगा देते हैं। एड ऑन फीचर में जाएंगे, यहाँ पर इनेबल MSME Feature है, सेट MSME Feature, इसको यस करेंगे। यहाँ पर कंपनी का बेसिकली जो हमारी कंपनी है नेशनल, ये है national company, national company company का MSME Number यहाँ डाल देंगे। इसको डालने के बाद जिस पार्टी का MSME Number है उस पार्टी का भी MSME Number डाल देंगे यहाँ पे। जैसे सपोज मैंने एक पार्टी लिया एबीसी कंपनी लिमिटेड, ये सब सैंपल डेटा है, तो यहाँ पर हमने MSME Number इनका फिट कर दिया, ये हमारा फीड हो गया MSME Number. अब हम अगर सेल करने जाएंगे, सपोज हमने एक सेल की एंट्री लिया यहाँ पे और ये पार्टी का नाम है हमारे, कोई भी एक पार्टी ले लिया, यहाँ पर सेल करना है, कंट्रोल ए, यहाँ देखेंगे MSME Number इनका आ गया। तो MSME Number दोनों साइड है, MSME Number कंसाइनी में भी है और बायर में भी, बायर कंसाइनी दोनों साइड MSME Number है। तो अगर कोई भी पार्टी में आप फीड करेंगे तो ऑटोमेटिक MSME Number यहाँ आएगा। तो हम इनवाइस को सेव करेंगे। सेव करने के बाद जैसे ही इनवाइस दोबारा प्रिंट करेंगे या प्रिंटिंग में जाएंगे तो हमारा MSME Number यहाँ दिख जाएगा। यहाँ देखेंगे बायर कंसाइनी दोनों में MSME, MSME Number हमारा प्रिंट हो रहा है। ऐसे ही क्रेडिट नोट में भी प्रिंट होगा, डेबिट नोट में, नोट में भी प्रिंट होगा। तो ये बेसिकली मॉड्यूल है, जिसको चाहिए आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं आपका मॉड्यूल कैसा लगा, ये भी आप बताइए कमेंट बॉक्स में। इसमें कुछ एडिशन करना है, कुछ डिलीशन करना है तो वो भी हम करेंगे। और आप, आप इसको मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, चैनल हमारा Ecosys Technologies के नाम से है, आप इसको सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए, आप फॉरवर्ड कीजिए अपने सीए को, टैक्स प्रैक्टिशनर को जो जीएसटी का काम करते हैं, पार्ट टाइम अकाउंटेंट है, किसी कंपनी में अकाउंटेंट है, मित्र है, फ्रेंड है, किसी को भी आप फॉरवर्ड कीजिए जिसको ये चाहिए। हमें हमने कमेंट में अपने इसमें डिटेल दिया हुआ है, कंपनी पे मेल कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं और ये मॉड्यूल ले सकते हैं। धन्यवाद।